SC, ST, OBC, भाई और बहनों के साथ दसकों तक भेजबाव करने वाली कॉंग्रेस आजकल एक पुरानी रेकॉर्ड बजा रही है जब भी चुनाव आता है समिधान के नाम पर जूट बोलना ये इंडिय अलाइज के सब साथ्यों की फैशन बन गई है वो कॉंग्रेस जिसने बाबा साहब के जीते जी उन्हें चुनाव हरवाया जिसने बाबा साहब को भारस रत्न नहीं मिलने दिया जो वो कॉंग्रेस जिसने देश में आपात काल लगा कर सम्विधान को खत्ब करने की कोशिश की आज वो मोदी को गाली देने के लिए सम्विधान के नाम पर जूट की आड़ ले रही है ये मोदी है जिसने देश में पहली बार सम्विधान दिवस मनाना शुरू किया ये कॉंग्रेस वालों ने सम्विधान दिवस मनाने का विरोध किया था पार्लोमन में फासन है उनका या बाबा साहब का ये अप्मान हैक नहीं है सम्विधान का अपन हैग नहीं है इतना ही नहीं यह मोदी है जिसने बाबा साब से जुड़े पंचतिर्थों का विकास किया इसलिए बाबा साब और सम्विधान का अपमान करने वाले कॉंग्रेस और इंडिय अलाइंस के जूठों से उनकी गबाजी से साब दान रहने की जरुवत है और कॉंग्रेस वाले सुनने यह चार सो सीखती बात देश की जनता ने इसलिए की है कि आपने दस साल पारलामेंट में मुझे अच्छे काम करने के लिए रोकने की लगातार कोशिश की है और इसलिए देश आपको कॉंग्रेस को सजा देना चाहता है और साफ कर देने का मन मना लिया है और जहां तक सम्विदान का सवाव है आप मान के चलिए और मोदी के शब्दे लिख के रखिए बाबा साब आमबेर कर खुद आ जाए तो भी सम्विदान खतम नहीं कर सकते है यह हमारा सम्विदान सरकार के लिए गीता है, रामार्ण है, माबारत है, बाइबल है, कुरान है यह सब कुछ हमारी लिए हमारा सम्विदान है यह आज यह सम्विदान के नाम पर जूट भलाने वाले लोग मैं उनको सवाल पूछता हूँ अगर आपके लिए सम्विदान इतनी एहमियत थे तो आपने बाबा साब आम बेर करके सम्विदान को पूरे हिंदुस्तान में लागू करने की हिम्मत तो नहीं दिखाई सतर पततर साल तक बाबा साब आम बेर करके सम्विदान पूरे हिंदुस्तान में लागू नहीं हुआता कौन जिम्मेवार है कौन ती मेवार है कौन ती मेवार है यह मोदी है जिसने कस्वीर से कन्या कुमारी हिंदूस बावा साब आम बेड़ करके समिर्धान को लागू करके दिखाया कॉंग्रेस ने जम्मु कश्वीर में अलगाव और आत्र इंको हवा देने वाला आर्टिकल 370 बनाये रखा जम्मु कश्वीर का सम्विधान अलग था हमजब का सम्विधान अलग था तीन सो सत्तर के एक दिवार खड़ी कर दी गई थी